चलिए आपको एक बहुत ही काम की वेबसाइट के बारे में बताते हैं। यहाँ पर वेबसाइट हमने ओपन कर ली, इसका नाम है अनक्रॉप, ठीक है। नाम से आप समझ सकते हैं कि आप किसी भी photo को अनक्रॉप कर सकते हैं। अनक्रॉप को थोड़ा सा समझाता हूँ आपको। यहाँ पर देखिए ये एक इमेज है, ठीक है, जो कि इस साइज़ में है। कुछ आप समझ सकते हैं कि पोर्ट्रेट या कुछ लंबी photo है। आप मान लीजिए चाहते हैं कि काश उस टाइम मैंने जो photo है वो लैंडस्केप मोड में कर ली होती या जो आसपास का area है वो भी हम ले लेते photo में तो ज़्यादा अच्छा रहता, ठीक है। तो photo तो क्लिक करने के बाद जो area है वो हम दोबारा से क्लिक नहीं कर सकते, लेकिन ये जो वेबसाइट है इसका यही काम है, ये ए आई बेस्ड वेबसाइट है, ठीक है। आपकी जो भी photo होती है अगर आप आसपास का area और लगाना चाहें और जोड़ना चाहें उस photo में तो कर सकते हैं। जैसे कि ये photo है, इसकी साइज़ कुछ इस प्रकार से है, इसमें सिर्फ ये आदमी दिखाई दे रहा है लगभग। अभी मान लीजिए आप इस photo को लंबी करना चाहें या यहाँ पर बड़ी करना चाहें या स्क्वायर में करना चाहें और आप चाहते हैं कि जो भी photo में area आए वो नेचुरल हो, तो आप इस वेबसाइट का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर चलिए पहले वेबसाइट ने खुद एक photo दे रखी है, इसको ट्यूटोरियल के माध्यम से देखेंगे। उसके बाद हम खुद गैलरी से एक photo उठाएंगे और उसको ट्राई करके देखेंगे कि वास्तव में ये वेबसाइट किस प्रकार से वर्क करती है। तो यहाँ पर हम try this, try with this image पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप area सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपकी ये जो photo है इसमें आप किस साइड में जो area है वो बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो area जिस साइड आपको बनाना उस साइड आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। इतना हमने ये सिलेक्ट कर लिया, ये photo इतनी है, हमें चाहिए इतनी बड़ी है अभी। तो अभी ये वेबसाइट करके देगी, इसके लिए आपको बस नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको बस कुछ सेकंड्स का वेट करना है। कुछ सेकंड में ये जो ai tool है ये एक नहीं बल्कि कई अलग-अलग प्रकार की photo आपको बनकर बनाकर तैयार करके देगा। आपको जो अच्छी लगे आप वो डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक photo तो तैयार हो चुकी है, यहाँ पर और हो रही है और नेक्स्ट का बटन है, इस पर क्लिक करके आप और भी देख सकते हैं। ये देखिए ये एक ये photo हो गई, एक ये हो गई। नेक्स्ट पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए और भी आपको अलग-अलग photo यहाँ पर मिल रही है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इस वेबसाइट का यूज करके देखिए किसी भी photo को अनक्रॉप कर सकते हैं, आगे से, पीछे से, ऊपर से, नीचे से जो photo का आकार है वो बढ़ा सकते हैं। ये तो हो गई जो सिस्टम की इसकी खुद की वेबसाइट की एक photo है वो हो गई। अभी चलिए यहाँ पर मेरे पास खुद के पास एक गैलरी से photo है वो उठाते हैं अपन। जैसे कि ये एक photo है, ठीक है। इसको हम लेते हैं और इसके चारों तरफ की जो साइज़ है वो बढ़ाकर देखते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली इस वेबसाइट पर आना है, ठीक है, और यहाँ पर क्लिक here paste option पर क्लिक करके गैलरी से photo उठा लेनी है, ठीक है। यहाँ से ये photo हम उठा लेते हैं एक बार, डन बटन पे क्लिक करते हैं। अभी आप इस photo के किस साइड को बढ़ाना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए आप अपने हिसाब से। जैसे हम थोड़ा सा ऊपर से भी इसको बढ़ा लेते हैं, ठीक है, और इसकी जो चौड़ाई है वो थोड़ी सी कम कर देते हैं।
ठीक है, आप अपने हिसाब से जिस हिसाब से आपको photo चाहिए उस हिसाब से आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। अभी आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दीजिए नीचे और आपको बस वेट करना है, एआई अपनी तरफ से प्रोसेस करेगा और जो भी इसमें इफ़ेक्ट्स डलेंगे डाल के आपको बनाकर तैयार करके देखा। नीचे आपको कई ऑप्शन देगा, ठीक है, यहाँ पर आपको जो अच्छा लगे वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक कि एआई photo तैयार कर रहा है। तो अभी देखिए एआई का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है और हमारी जो photo पहले छोटी थी यहाँ पर देखिए बड़ी हो चुकी है। एक बार फिर से मैं यहाँ पर ये दिखा देता हूँ, ये देखिए ये photo है हमारी, सिर्फ इतनी है। और यहाँ पर जो एआई ने photo बनाकर तैयार करके दी है ये देखिए काफ़ी नेचुरल लग रही है यहाँ पर ये photo. नीचे आपको और भी कई इफेक्ट मिलते हैं, ये देखिए अगर आप चेंज करना चाहें तो यहाँ पर देखिए आपको अलग-अलग कई ऑप्शन मिलते हैं। अगर आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपको और भी कई नए ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ये देखिए आपको इनमें से जो अच्छा लगे, जो सूटेबल लगे वो आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं बनाकर। और भी आपको कई यहाँ पर मिल जाएंगे। देखिए नेक्स्ट बटन पे क्लिक करिए तो यहाँ पर सिर्फ एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, बल्कि कई अलग-अलग फ़ोटोज़ बनाकर आपको देता है ये website. तो आपको जो अच्छी लगे, जो नेचुरल लगे वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहाँ पर देखिए ऊपर की तरफ डाउनलोड का बटन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो डायरेक्ट सोशल मीडिया पर इस photo को शेयर कर सकते हैं, आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। अगर आपको फ़ोन में सेव करनी है photo तो यहाँ पर देखिए सेव टू फ़ोन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए सिंपली। तो ये photo आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी अच्छी खासी क्वालिटी में, ठीक है। तो इस प्रकार से तो आप इस website से photo बना सकते हैं। एक और बात, अगर आप फ्री में इस website का यूज़ करते हैं तो आप दो तीन photo बना सकते हैं, फ्री में ही बना सकते हैं, लेकिन आप बिना लॉगिन करके सिर्फ दो तीन photo ही बना सकते हैं। अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं बार बार तो आप इसके अंदर अकाउंट बना लीजिएगा। अकाउंट बनाना बहुत ही ईजी है, आप सिंपली अपनी जीमेल आईडी से इसके अंदर साइन इन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक बार बता देता हूँ मैं कैसे साइन इन करना है। यहाँ पर देखिए मेन्यू बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर इस पर क्लिक कर लीजिए, या देखिए आपको प्रोफाइल का आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ से मैंने लॉगिन कर रखी है अपनी आईडी, लॉग आउट कर लेते हैं अपन, ठीक है। अभी यहाँ पर फिर से आपको ये आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप अपनी जीमेल आईडी से यहाँ पर साइन इन कर सकते हैं। फ्री में कर सकते हैं, फ्री में उसके बाद अनलिमिटेड आप जो है बना सकते हैं, फ़ोटोज़ बना सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.